नमस्ते छात्रों, मैं सुमन एक बार फिर YouTube channel India old days में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम मध्य पाषाण काल के बारे में पढ़ेंगे। तो मध्य पाषाण काल पढ़ने से पहले मैं इतिहास के काल विभाजन की स्टोरी के बारे में आपको संक्षिप्त रूप में बताऊंगी। तो भारतीय इतिहास को तीन कालों में विभाजित किया गया है। वो कौन-कौन से हैं? प्राग ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। तो जो भारतीय इतिहास का काल विभाजन है इसको हमने पहले पढ़ा है, वहाँ पे आप देखिएगा इसको। और जो प्राग ऐतिहासिक काल है उसको भी तीन भागों में बांटा गया है। वो कौन-कौन से हैं? पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। अब जो पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल है, इनमें इनसे इनमें से भी हमने पुरापाषाण काल को पढ़ लिया है। तो आप पहले वाले वीडियोस में इन सब के बारे में डिटेल वहाँ से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। अब देखिए हम पढ़ते हैं मध्य पाषाण काल। तो देखिएगा मध्य पाषाण काल है, इसको इंग्लिश में मेसोलिथिक युग नाम से भी जाना गया है, मेसोलिथिक एज। तो कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं कि मध्य पाषाण युग का इंग्लिश नाम क्या है, वो है मेसोलिथिक एज। ठीक है। अब देखिए मध्य पाषाण युग है, यह है प्राग ऐतिहासिक काल का ही एक भाग है। और प्राग ऐतिहासिक काल क्या था? जिस काल में पुरातात्विक स्रोत थे, अर्थात जिस काल के इतिहास के जिस समय के बारे में हम पुरातात्विक स्रोतों से पता लगाते हैं, जिसके बारे में कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिला, ना कोई पढ़ा गया, ऐसा काल प्राग ऐतिहासिक काल था। और उसमें पुरापाषाण काल हमने पढ़ लिया है, जिसमें पुरापाषाण काल में क्या था, लोग हैं वो पत्थरों के पत्थरों से ही शिकार करते थे, पत्थरों से ही खुदाई करते थे, अर्थात जो कुछ भी होता था वह पत्थरों से ही होता था। अभी तक जो प्राग ऐतिहासिक काल है इसको मतलब वैसे देखें तो पाषाण काल भी कहा गया है। क्यों कहा गया है? क्योंकि पत्थरों के औजार ही यहाँ से मिले हैं। अभी तक कोई धातु का उपयोग यहाँ पर लोग बाग नहीं कर पाए थे, लोगों को धातु का पता नहीं था, तो ये पाषाण युग था। इसमें पूरा पाषाण काल में यही था कि भाई पत्थरों से लोग बाग वो क्या करते थे, शिकार करते थे। और उन्हीं जानवरों को वो खा खाते थे। धीरे धीरे उसको पका के खा, स्टार्टिंग में तो कच्चा मांस वो खाते थे, फिर वो जैसे ही पुरापाषाण काल में अग्नि का आविष्कार लोगों ने किया और वो मांस को पका के खाने लगे। अभी तक कोई कृषि का विधान नहीं था, लोग अनाज का उत्पादन करना नहीं जानते थे, ना ही कोई पशु पालते थे, ठीक है। अब जो मध्य पाषाण युग है इसमें क्या चेंजेज आते हैं? इसमें यही चेंजेज आते हैं कि भाई जो मनुष्य है वह अब कृषि करना सीख गया था, वह अब पशुपालन करना सीख गया था। अब उसे अनाज का पता भी लगा था कि मांस के अलावा भी हम अनाज भी खा सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा सा कुछ मध्य पाषाण युग में चेंज आया था। इन्हीं सब के बारे में हम पढ़ेंगे। पुरापाषाण काल है वह पूरा का पूरा हिम युग में आता है। अब क्या है कि धीरे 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 पृथ्वी है उस पर से बर्फ़ पिघलना स्टार्ट हुई और लो, लोगों के जीवन के लिए अब जो जो जलवायु परिवर्तन हुआ और लोगों के जीवन में जीने में जो सरलता आई थी, तो ये मध्य पाषाण काल से प्रारंभ होता है। तो हम पढ़ते हैं मध्य पाषाण युग। तो पुरापाषाण काल के बाद मध्य पाषाण या मेसोलिथिक युग आया। बदले हुए युग में कई परिवर्तन हुए, जीवन शैली में बदलाव आया, तापमान में भी वृद्धि हुई, साथ साथ पशु और वनस्पति में भी बदलाव आए। इस युग को मध्य पाषाण युग भी कहा जाता है। और मध्य पाषाण काल क्यों कहते हैं इस युग को? क्योंकि यह युग पुरापाषाण युग एवं नव पाषाण युग के बीच का काल है। इस काल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी मनुष्य को पशुपालक बनाना। मनुष्य है पहले क्या करता था? पुरापाषाण काल में पशुओं को मारता था, खाता था। अब वो क्या करने लगा? पशुओं को पालने लगा था। इससे क्या है, पशु उसकी कृषि में भी सहायता करने लगे थे, ठीक है। तो मध्य पाषाण काल है, इसका समय दस हजार ईसा पूर्व से सात हजार ईसा पूर्व माना गया है। इस काल के मानव मछली पकड़कर, शिकार करके और खाद्य सामग्री से जीवन यापन करते थे। मानव द्वारा पशुपालन करने का प्रारंभिक साक्ष्य मध्य पाषाण काल के मानवों का ही प्राप्त हुआ है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि भाई सबसे पहले पशुपालन करना मनुष्य ने कौन से काल में सीखा, वह था पाषाण युग, और पाषाण युग में भी मध्य पाषाण युग, ठीक है ना। इस काल के मानव एक ही स्थान पर स्थायी निवास करते थे। मनुष्य का प्रारंभिक साक्ष्य भी, अर्थात जो मानव एक ही स्थान पर रहता है या फिर स्थायी बस्ती का जो सबसे प्रारंभिक साक्ष्य वह सराय नाहर राय से मिला है, और सराय नाहर राय है ये उत्तर प्रदेश में है। इतिहासकारों का मत है कि मातृदेवी की उपासना और समाधान की पद्धति भी मध्य पाषाण युग से ही प्रारंभ हुई।
अब देखिए मध्य पाषाण युग है, उनके प्रमुख स्थल कौन कौन से हैं? बिहार का पायसरा तथा मुंगेर, राजस्थान का बागोर, गुजरात का लगनाड, उत्तर प्रदेश का सराय नाहर राय और महागढ़, मध्य प्रदेश स्थित आदमगढ़ और भीमबेटका। ठीक है, अब आते हैं मध्य पाषाण युग के प्रमुख औजार, वो कौन कौन से थे? तो सर्वप्रथम तीर कमान का आविष्कार मध्य पाषाण काल में हुआ। इस काल के हथियार भी पत्थर और हड्डियों के ही बने होते थे, लेकिन ये पूरा पाषाण काल की तुलना में बहुत छोटे होते थे, इसलिए उन्हें माइक्रोलिथ अर्थात लघु पाषाण काल के हथियार कहा जाता है। ठीक है ना। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा हो कि ये छोटे छोटे क्यों मिले, क्योंकि अब लोगों को इनको कला में ढालने का पता चल गया था। पहले तो क्या जैसे जैसे बड़े पत्थर होते थे उनको वैसे ही काम में लेते थे। अब जैसे जैसे टाइम निकलता गया, धीरे धीरे लोगों में उनकी मानसिकता का विकास हुआ, तो उनको लगा कि हम पत्थरों को छोटा करके भी उनसे अलग अलग तरीके के हथियार, औजार वगैरह बना सकते हैं। तो क्या हुआ कि जो मध्य पाषाण काल है, इसके जो हथियार हैं हड्डियों से बने हुए, चाहे वो पत्थरों से बने हुए हों, वो सारे क्या हैं, छोटे छोटे हैं। ठीक है ना। इस इसलिए इस काल को माइक्रोलिथ अर्थात लघु पाषाण काल भी कहा जाता है। हथियारों में लकड़ियों और हड्डियों के लगे हंसिए एवं आरी आदि हथियार मिलते हैं। अब जो ये आपके हंसिए जो आरी वगैरह है, ये क्या थे, पत्थरों से बने हुए थे, न कि लोहे से। इस इस समय क्या था, धातु धातु है वो धातु से लोग परिचित नहीं थे। नुकीले क्रोड, त्रिकोण, ब्लेड, नवचंद्राकार आदि प्रकार के प्रमुख हथियार मध्य पाषाण काल में प्राप्त हुए हैं। अब देखिएगा मध्य पाषाण काल से संबंधित कई महत्वपूर्ण बातें जो एग्जाम के तौर से इम्पोर्टेंट हैं, वो हम देख लेते हैं। धीरे धीरे क्या है कि पृथ्वी के तापमान में बदलाव आया। पूरा पाषाण काल हमने आपको बताया था, पूरा का पूरा हिमयुग में आता है। उस समय जो उत्तरी भारत है उसमें बर्फ थी, इसीलिए दक्षिण भारत में ही पूरा पाषाण काल के साक्ष्य मिल पाए हैं। तो क्या होता है कि धीरे धीरे तापमान में बदलाव आया, गर्मी बढ़ी। गर्मी बढ़ने के कारण जो गेहूं, धान जैसी फसलें उगने लगी। इस समय के लोग भी गुफाओं में रहते थे।
पुरातत्वविदों को कई स्थलों से मेसोले मेसोलिथिक युग के अवशेष मिले हैं। पश्चिमी मध्य भारत और मैसूर, जो कहाँ पर है, कर्नाटक में, इस युग की कई गुफाएं यहाँ से मिली हैं। मध्य पाषाण युग में लोग मुख्य रूप से पशुपालक थे। मनुष्य ने इन पशुओं को चारा खिलाकर पालतू बनाया। इस प्रकार मध्य पाषाण काल में मनुष्य पशुपालक बना। इस युग में मनुष्य खेती के साथ साथ मछली पकड़ना, शहद जमा करना और शिकार करना, ये कार्य भी करता था। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमने यहाँ पर मध्य पाषाण काल के बारे में पढ़ा। अब हम आगे के वीडियो में नव पाषाण काल के बारे में भी पढ़ेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आपको और भी नई जानकारी प्राप्त करनी हो तो आप हमारे WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ें और Facebook पे आप हमें लाइक और शेयर करें, Twitter पे आप हमें फॉलो करें। धन्यवाद।